अंकिता की मा सुना देवी है उसने बोला है कि मेरी पेटी के मौत के बदले मुझे मौत ही चाहिए अभी शुबह के साड़े दस बज रहे हैं और हमारे त्यारी हो रही है चवटकाल मार्केट जाने की थोड़ा लेट हो चुका है आज वहां पर एक रैली है कुछ दिन पहले एक घटना घटी थी उतरा खंड में अंकिता भंडारी की जो हत्या हुई थी कि इंसाब के लिए इस तरही निवासी है सारे आज एक रैली करेंगे और हम जा रहे हैं आज चवटकाल मार्केट हमारा मां पर कुछ काम भी है और हम भी उस रैली में सामिल होंगे तो आज के वलोग की सुरुवात करते हैं सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार वरा नमस्ते मेरा नाम है कितने अब करेंगी और स्वागत आपका देव वुमित्राखंड के खुश्वरत पाड़ो से आज भी दूप पाड़ो पे और बादल विया आसमान में तो जो दूप है वह बहुत तेज लग रही है पाड़ो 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 पाड पर मिन्ना है तेरे कातीर जिंदा है तोसियों को नई को फासिदो तोसियों को फासिदो तोसियों को फासिदो ने पुल्गी दार मुर्दपाद मुर्णा पार तेरे काथिल जिंदा है जूरी पेलो हाथ में तेरे कातिल जिंदा है तेरे कातिल जिंदा है बयाँ बयाँ पाजिगोंом इस चिसाने चिसाने आंकिता हम सर्मिन्दा है, तेह काची जिंदा है, गोसियों को फासी दो, बोसियों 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 को आज आप सब को पिदिते हम यहां पर क्यों गेड़े हैं यहां पर चौंद कोड़ की इस धर्दी में तीलों की इस जनम भूमी में इस शेक्र की तमाम जो मातरशाती आई हैं जितने भी हमारे यहां पर राजने की और सामा प्रदिनिदी आए हैं मैं आप सब्सक्राइब करती हो कि आपने एक भी वर में दलगत राजने की से उपर उपकर उस प्रेंडी के लिए एक सर्में जो यहां पर आवाज उठाई उठाई उसके लिए मैं आभारी हुए एक शंदेशाज यहां से हमारा जाएगा कि हमानी चौंद कोड़ की समूजी जितने भी लोग यहां में जिसमें छेतर से जिसमें सस्ता तलों से जुड़े हैं वो एक होकर अपनी बेटी के लिए पत्सक्राइब क्यों कि उसको न्याय दिलाना हुए आप जालते हैं कि हमारे अंतरगत गोव सिर्पोर्ट की बेटी अंधिता भंडारी का 18 सितंबर को न इसके बाद चार दिन तक प्रसासर के कानों में जू तक नहीं रहें थी चार दिन तक उसके विता दर्वदर भटक रहें थे न्याय की गुहार लवाने थी जितनी चानकारी हमें मिली शुरू के दिन से कि रेवियू जेतर में वो विवस्ता आती थी कानों की तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह का काम उनों ने किया कि जो दोशी है उन्हें बोला जाता है कि बड़े रसूपदार है और उनको अंदर बिठाया जाता है उन्हें चाय पानी पिलाया जाता है और जो बेटी जिसके साथ इतना वड़ा अकांट हो गया उसके पिता बाहर में बैठे नयाय की गुहार लगा रहें कि ते शरंटी तो यह बड़ी शरम कभी से हैं सब जगा वही बोलते आ रहे हैं यह कोई राजनीकिक लड़ाई नहीं दोशी दोशी होता है गुनागार गुनागार होता है उसके ने कई जाकी होता है ना कई वरण होता है दोशी का कोई जाति धरम नहीं हूँ जैसे बोलते हैं ना कि इतना भी बड़ा Wंध कत्रोड होती है उसकी बात में होती है उसकी दरदोशी करार देते हैं और जो जगण्या पहराद उससे किया है उसकी सजा सिर्फ और सिर्फ भास ही है, लेकिन इतना जरूर कहोंगी कि हमारी न्याय व्यवस्ताओं में, हमारा जो ये सिस्टम है, ये उसकी कमी थी, कि आज अंकिता के साथ जो ये देरी हुई, जो डिलाई हुई, सारा दोस उनिका हुई, अगर उन चार दिनों में पैरडी हो जाती, वो अपनी जिम्मेदारी नी बाते, तो साथ उसकी को ऐसा नी भटकना पड़ता, और ऐसी कैसी बात है कि जब जनता का ही प्रेशर बने तब काम करोगे, जब जनता का प्रेशर बना तब आपने पुलिस को होट केस ट्रास्पर किया, जनता का जब प्रेशर बनता जनता प्रेशर बनाती रहेंगे आप अपनी जिम्मेदारी कम लोगे अर्य नमने उन्हें पॉलने की जरूरत नहीं है वहां पे यूंकि आज समाच जहां जा रहा है उसी के खर्शक नहीं हो सकता है अगर करीड की बेटी के साथ यह हुआ और हम आज उसके लिए आवाज नहीं उठाएंगे एग नहीं होगे तो हमाने लिये करन आवाज इसाथ होता है तो हमें इस फोजों से उफर होना चाहिए हमें बोलने की जरूरत नहीं कि हमें आवाज उठानी और लड़ना है मैं आप सभी से बूलना चाहती हूँ, कि अगर न्या इनकी थाबों दिलाना है, तो वह सिर्फ और सिर्फ जन्ता दिला सकती है, वह मात शक्ती दिला सकती है, वह आप लोग दिला सकते हो, वरना उन लोगों से लड़ना इतना आसान भी नहीं, जिस तरह की ये, बतना जिस तर लाए उस बहन की गलती नहीं है वो सुबह पाँच बजे से वहां धर्णे पे बाटी ते उस बेटी के लिए और सामके छे बज़ गए थे सुबह पाँच बज़े से और छे बज़े तक बैठना गोलो न वह इसलिए बैठे थे कि हमें न्याय चाहिए हम दास असकार तब करेंगे जब भी हम रिपोर्ट सारवजनिक हो जाए अगर उसमें कोई संका होगी और उनके बीच भी इसी तरह का एक बेशरम जैसे परसो आपने सोचल मीडिया पर देखा होगा जिसने चलाया उसी तरह का उनके बीच गया और उनक किता की मा सोना देवी है उसने बोला है कि मेरी पेटी के मौत के बदले मुझे मौत ही चाहिए लेकिन हमारा आत्रसमान और वाकई गरीब के पास ही इस समय आत्रसमान और स्वाति मालगी है तो इसलिए इस लड़ाई को हमने जारी रखना है और समस्त प्रदेश में मैं बोल रही हूँ मैं अपनी आंगनवाडी बहनों से भी बोलती हूँ अपनी मात शक्ति से बोलती हूँ जितने लोग यहां पे मेरे आदरनी आये हैं मैं आप सको भी नमन करती हूँ कि बेटी के लिए आपने मुखरू के यहां पे एक संदेज चौबटा खाल से गया है कि दंगत राजनी से ऊपर हूँ कि हमने अपनी बहन को लिए आवाज उठाई है कि गलत गलत है अगर वो भी गलत चलते हैं उनके भी पुदले पहन होने चाहिए उनका भी जिलोग होने परिवार पहले अपना स्वाविमान अपना छेत्र अपनी बहने अपनी बेटी आए उसके बाद कोई नेता और सक्ता और पार्टी आउख कुर्टी आए मैं कल भी बॉल ली यह तीर इलू की दर किया कितनी महिला है हमारी मात्रशक्ति को भी बओलना चाहती हूँ इतनी महिला है तीलू रोते लिए अवार्ड से सम्मानी दोते जानी हैं बिगत वर्सों में कहा हो आप क्यों आप हमारी उस तीलू के नाम को भूते हो शरमानी चाहिए तुम को भी तुम बाहर नहीं नुकल रहे हो कब आवाज उठाओगे हमारे साथ चलोगे मातर सक्ती जिन्दावाद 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 के सम्मान में एक होना है सब्सक्राइब करती हो और आप से निवेदन भी करती हूं कि यह जो ज्वाला जली है यह पुचिनी ने पाई जब तक अंकीता का केस फास्त है ओट में न जाए जब तक उसे न्याए न मिले हम अपनी ये लडाई नहीं रोकेंगे हमने नौरात्रे के पहले दिन दिशबत रहे की जिए मेरा नौरात्रा भी वही होगा कि समाइच की इस पिकृति में मैं बोल भी हमारी पेटियों के लिए अरब कंट्रियों में पतर में हमारी कितनी बेटिया नौरी कर रही है होटल लाइन में कई पेशरम सोचल मीडिया पे देखती हूं कमेंट करते हैं कि पेटी को नौगई करने के लिए बेज दिया उन पेशरमों को भी बोलना चाती हूं कि कतर अरब कंट्री में हमारी बैटी सुरक्षी तो जो काम कर लिए कि अपने जनपत के अंतरगां कर रही थी बाहर भी नहीं थी अपने जनपत के इंतरगां कर रही थी तो एसे लोगों को भी हमने बोला है एसे लोग जोशेल मीडिया पर भी कहीं पर जो उठाते हैं उनको भी जूते बजाए मातर सकी जहां पर है वो उसका भी घिरा हो करें इसका भी घिरा हो करें आज यह प्रसासन सही होता तो साइद वो बेटी भी जिन्दा होती मैं राजसर को भी यही कहना चाहूंगी कि वो अपनी जो अपने काम है उनमें तीवरता लाए ऐसा सोई सोई रैटी नहीं चलेगा ऐसा तो हमारी कितनी बेटी अभी बंदिदान के उसमें चोड़ सकती है इसके हमने यह भी एक निर्ना लेना है कि राजसर सभी अच्छे से काम करें और आगे हमारी बेटी को नियाएगे इसी सब्दों के साथ में अपने सब्दों को भी राम देती हूं धन्यवाद अपर उपस्तित प्रवपर्मग पर्वपर्मग जस्वाल भाई एवा मुपस्तित समस्त बिकास खंडी एक निसरों पुखडा से आई हुई है आगनवाडी कारेकरती बहने मातर सक्ति समाजिक कारेकरता बंदों जो आज अलक जगी है पूरे परदेश में तो हम भी बड़े आहत हैं कि एक महला तो हमारी बेटी और बहन है समाज में इस तरह से आज के समय में भी जो इते भूमि के लोग हमारी बेटी को जो है यह इस तरह से आखफित मौत दी है इसके लिए जो है को इक तलगत भावना से काम नहीं हो रहा है बलकि सब लोग हमें एक हैं किसी भी पार्टी से जुड़े हो लेकिन वो बेटी हमारी थी वो बेहन हमारी थी और मैं एक बात हो के ना चाहता हूं कि आज महलाएं जो है हर जगे पर्चट के आगे हिसा ले रही है हमारी महलाएं गराम पर्दान है हमारी महलाएं छेतर पंचाइड है परमुख है चिल्ला पंचाइड की सदेस हैं और यहां तक कि लिए पर्टेक जो है जो को मैं हमारी जो है समाजी पह प्रफिए अपने कारें उसके आपिस में जाती है उसमें समाज के फिडिये ऐसे उसमें पर चजित्र हनंब का आवब लगा देते हैं प्रफिए उसे इस नज़र से तेख रहें कि यह महला सबसा में अपने कारें सोयम कर रही है उसके पीट पीचे नजाने पचासों तरी की बाते होती रहती हैं मैं आहां होना चाहता हूं आप लोगों के मादम से इन फेडियों को भी चेहनित करने की जरोते फेडिये हमारे समाज में हमारे बीच में हैं और जब हम इनके साथ देंगे तो निसी तेकल यह भी पुर्कितारे बन सकते हैं मैं यह कहता हूं भी है इस आपके समस्य आपे मंच के मादम के नजसे कहना चाहता हूं कि वो भुली कारे और उसका बाप कितना ही बड़ा क्यों नहों उनको सजा मिलने चाहे बल्कि अगर उसके घर्वानों को भी इसको आज चगी है तो इसको यह लूप उज़नी नहीं चाहिए और समाज में ऐसे बेरों को फूणी है आप पैड़े हर जगे हैं क्या इस पर्दान समाज इसलिए बना हुआ है कि इस मेहुं की छीटा कसी करें मेहला। पे टीकर टीपड़ी करें इसलिए नहीं बना हुआ समाज मेहला हैं हर जगे बढ़ चाट के भाग लेती है और ऐसे प्यक्तियों को चहनित करारे की जरोते हैं और इस पीड़े को मैंने अपने हाथ में लिया है कि इस तरह के जो गंदे लोग इनको समाज के मादम से भी सजा दिलवाएंगे कानून के मादम से भी सजा दिलवाएंगे